उधर maharashtra चुनाव के नतीजे घोषित होने में अब सिर्फ एक दिन बचे हैं। सहयोगी दलों, खासतौर पर Congress और shiv sena UBT के बीच वाक युद्ध छिड़ गया है। राज्य के जो पार्टी प्रमुख हैं Congress के nana patole ने सरकार गठन में Congress नेतृत्व के बारे में बातचीत की, लेकिन उन्हें सेना नेता Sanjay Raut के तत्काल विरोध का सामना भी करना पड़ा। उन्होंने कहा कि इस तरह की घोषणाएं पार्टी आला कमान की ओर से होनी चाहिए। एग्जिट पोल में महायुति की जीत की भविष्यवाणी की गई है, लेकिन मराठी क्षेत्रीय चुनाव में महाविकास अघाड़ी को बढ़त देते हुए दिखाई दी है।
Congress की लीडरशिप में ही सरकार महाविकास आघाड़ी की बनेगी। उस तरह से जो मतदान का जो रुझान आ रहा है, कौल आ रहा है, जो लोग मतदान के लिए जा रहे हैं, तो उसके आधार पर राज्य में Congress की सबसे ज्यादा कैंडिडेट चुन के आएंगे और महाविकास आघाड़ी की सरकार आएंगी, इसमें कोई दो मत नहीं है।
मैं ये नहीं मान लूंगा और कोई नहीं मानेगा कि महाविकास आघाड़ी की सरकार हम बैठकर तय करेंगे। अगर नाना पटेल, nana patole जी ने ऐसा कहा है और nana patole जी को Congress हाईकमांड ने कहा है कि आप मुख्यमंत्री बन रहे हो, तो राजीव, राहुल गांधी, प्रियंका, सोनिया, खड़गे साहब ने इस प्रकार से ऐलान करना चाहिए।
तो नतीजे से पहले ही आप देख सकते हैं किस तरीके से महाविकास अघाड़ी में एक जो वाक युद्ध है वो छिड़ा हुआ है। बहरहाल आगे बढ़ेंगे, आपको बता दें कि तीन नए एग्जिट पोल भी अब जारी किए गए हैं। अब उनमें से एक जो सी वोटर है उसका कहना है कि 24 घंटों के बाद भी अंतिम तस्वीर देने में असमर्थ है। इस बार आपको बता दें कि एग्जिट पोल तमाम जो एजेंसियां हैं उनके द्वारा 24 घंटे देरी से दिया गया। महायुति के लिए आपको बता दें सी वोटर्स 112, महाअघाड़ी के लिए 104 देते हुए दिखे हैं। लेकिन सबसे अहम बात यहां पर यह है कि 61 सीटें अभी भी इसके लिए पर्याप्त है, यानी निश्चित तौर पर 24 घंटे बाद भी जो एक एग्जैक्ट फिगर है, तस्वीर है, वो दिखाई देती हुई नहीं दिख रही है। इसी के साथ आपको बता दें कि टुडेज चाणक्य ने महायुति को स्पष्ट जीत दी है। क्या कहना है महायुति के नेता का, सबसे पहले वो सुनते हैं।
महाराष्ट्रामध्ये मतदान वाढलेलं आहे, टक्केवारी वाढलेली आहे. आजपर्यंतचा अनुभव आहे की जेव्हा जेव्हा टक्केवारी वाढते त्यावेळेस भाजप आणि मित्रपक्षाला त्याचा फायदा होतो, असं प्राथमिकदृष्ट्या दिसतंय. कारण आम्ही पण आता बूथचे जे सर्टिफिकेट्स गोळा केलेले आहेत, तर मी जवळपास पंचवीस तीस मतदारसंघांमध्ये फोनवर बोललो, तर त्यांचे प्राथमिक फीडबॅक आहे की महिलांची टक्केवारी वाढली आहे. शक्यता आहे की लाडकी बहीण योजनेमुळे, अ, महिलांची टक्केवारी वाढली असण्याची शक्यता नाकारता येत.
और एग्जिट पोल के बाद महाविकास अघाड़ी के नेता का क्या कुछ कहना है, जरा वो भी सुनिए।
Congress की लीडरशिप में ही सरकार महाविकास आघाड़ी की बनेगी। उस तरह से जो मतदान का जो रुझान आ रहा है, कौल आ रहा है, जो लोग मतदान के लिए जा रहे हैं, तो उसके आधार पर राज्य में Congress की सबसे ज्यादा कैंडिडेट चुन के आएंगे और महाविकास आघाड़ी की सरकार आएंगी, इसमें कोई दो मत नहीं है।
मैं ये नहीं मान लूंगा और कोई नहीं मानेगा कि महाविकास आघाड़ी की सरकार है, हम बैठकर तय करेंगे। अगर नाना पटेल nana patole जी ने ऐसा कहा है और nana patole जी को Congress हाईकमांड ने कहा है कि आप मुख्यमंत्री बन रहे हो, तो राजीव राहुल गांधी, प्रियंका, सोनिया, खड़गे साहब ने इस प्रकार से ऐलान करना चाहिए।